हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे एक मेरे पास बहुत ही पुराना nikon का फुली मैनुअल फोकस लेंस है जिसकी फोकल लेंथ है पाँच सौ एम एम। और गाइस अब मैं आपको दिखाता हूँ कि वो लेंस कितना बड़ा है। Here we go, आप देख सकते हैं गाइस, ये मेरे हाथ से भी ज़्यादा लंबा है। ये ऑलमोस्ट डेढ़ फुट का ये लेंस है। और वज़न की अगर बात करो तो ऑलमोस्ट I think एक डेढ़ किलो उसका वजन होगा। और पूरा का पूरा लोहे का एकदम पत्थर की तरह बनाया। आप किसी के इसके सर में मार देना तो इंसान भी ख़त्म हो जाएगा। अब गाइस ये जो लेंस है ये मैंने लिया था सेकेंड हैंड और मेरे को बहुत चीप मिल गया है एक्चुअली। अगर आप इसकी बात करें तो मे बी पाँच हज़ार रुपये में मिल गया। अगर आप nikon का ही निकोर वाला पाँच सौ एम एम का कोई लेंस लोगे तो आपको कम से कम चार या पाँच लाख रुपए का मिलेगा वो। लेकिन हाँ, उसमें ऑटो फोकस होगा और उसमें शायद वाइब्रेशन रिडक्शन भी हो। इसमें वो सब नहीं है, इसमें आपको फुली मैनुअली फोकस करना पड़ता है। तो आप देख सकते हैं ये इसका फोकस रिंग है। ऐसे ऐसे आप ऐसे ऐसे आप इसको गोल गोल घुमा के इसको फोकस करते हो। बहुत ही स्मूथ इसका फोकस रिंग है। ये लेंस ऑलमोस्ट चालीस साल पुराना होगा, मेड इन जापान ये आपका लेंस है, लेकिन अभी भी इतना बेहतरीन चलता है। मैं आपको इससे लिए हुए फ़ोटोज़ वीडियो में डाल के दिखाऊंगा और आप देख के हैरान रह जाएंगे कि कितनी बेहतरीन ये फ़ोटो खींच सकता है गाइस। अब आप इसकी बात करें कि ये canon पे भी माउंट हो सकता है, nikon पे तो होता ही है। इसमें पीछे ये जो adapter लगा हुआ है, यूजुअली ये आपके स्क्रू माउंट वाले लेंसेज होते हैं जिनको आप बोलते हैं एम फोर्टी टू लेंसेज। इसमें पीछे में एक अलग से adapter लगता है, जैसे इस वाले लेंस में nikon वाला adapter लगा हुआ है, बट आपका ऐसा ही सिमिलर उसका canon का भी adapter आता है, आपका sony का भी आता है। तो आप इसको किसी भी कैमरा सिस्टम में यूज़ कर सकते हैं बशर्ते आपके पास सही adapter हो। तो मेरे पास nikon का adapter है तो मैं इसको अपने इस dslr में आराम से माउंट कर सकता हूँ। अब मैं आपको साइज़ का कंपैरिजन दिखा सकता हूँ कि ये डी थर्टी वन हंड्रेड पे अट्ठारह पचपन किट लेंस लगा हुआ है, तो उसके मुकाबले ये कितना ज़्यादा लंबा है। ये आपका किट लेंस इतना छोटा सा और ये इतना लंबा। और गाइस इसकी जो फोकल लेंथ है वो पाँच सौ एम एम है और इसकी फिक्स फोकल लेंथ है। That means कि ये आपका primelens है, मतलब कि ये पाँच सौ एम एम पे फिक्स है, ये ना तो कम होगा ना ज़्यादा होगा। इसके आप आगे जूम इन जूम आउट नहीं कर सकते हो। अब इसके एपर्चर रिंग की बात करें तो आप इसमें एपर्चर देख सकते हैं, इसका एफ एट से स्टार्ट होता है। आप यहाँ से ये जो रिंग है इससे आप, हाँ सॉरी, आप देख सकते हैं ये एपर्चर रिंग है, आप इसको घुमा के ऐसे इसका एपर्चर सेट करते हो। एफ एट, एफ सिक्सटीन और मैक्सिमम एफ ट्वेंटी टू तक इसका एपर्चर जाता है। तो जब मैं इससे शूट करता हूँ पोर्ट्रेट्स, तो मैंने इसको पोर्ट्रेट का भी शूट किया था, तो मैंने इसको एफ एट पे जाके शूट किया था, क्योंकि मैंने इसको Nikon D thirty one hundred पे यूज़ किया था, तो इसकी इफेक्टिव फोकल लेंथ बन गई थी five hundred into one point five that is seven hundred and fifty M M, जो कि बहुत ज़्यादा फोकल लेंथ है। तो आपको शूट करने के लिए अपने सब्जेक्ट से बहुत दूर होना पड़ेगा, और क्योंकि ये फाइव हंड्रेड एम एम है तो इसमें आपका कैमरा शेक आने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो आप इसको हमेशा ट्राईपोड पे ही यूज़ कीजिए, और इसके अंदर एक ट्राईपोड का माउंट ऑलरेडी दिया हुआ है जिसमें आप अपनी क्विक रिलीज प्लेट लगा के इसको ट्राईपोड पे फिक्स कर सकते हैं। फिर इसमें कैमरा शेक कम होगा। लेकिन जब आप इसको यूज़ कर रहे हैं कम से कम शटर स्पीड एक बटा पाँच सौ रखें, और ये शटर स्पीड आपको सिर्फ गुड लाइटिंग कंडीशन में ही मिल पाएगी, जैसे कि शाम के समय या दिन में। उस वक्त आप इसको बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हो पोर्ट्रेट फ़ोटो लेने के लिए इंसानों के, और जो इससे आपका बैकग्राउंड ब्लर निकल के आएगा गाइस, इतना अमेजिंग होगा। इसकी फ़ोटो में एक अलग ही बात थी, जैसे पुराने ज़माने में जो रील वाले कैमरे होते थे उसमें फ़ोटो में लुक आता था। मैं आपको वो फ़ोटो इस वीडियो में डाल के दिखा दूंगा, जैसे जैसे मैं बात कर रहा हूँ आप उस फ़ोटो को भी अपनी स्क्रीन पे देख पाओगे और आपको जानने को मिलेगा कि कितना बेहतरीन ये फ़ोटो खींच सकता है, इतना पुराना और इतना सस्ता लेंस। दूसरा मैं इससे जो यूज़ करता हूँ, मैं मून की फ़ोटोग्राफी के लिए करता हूँ, क्योंकि आपकी ये पाँच सौ एम एम की फोकल लेंथ है जो कि dslr पे साढ़े सात सौ एम एम बन जाएगी। तो आप मून के जो बाकी प्लैनेट्स और जो स्टार हैं उनके बहुत ही बेहतरीन क्लोजअप में फ़ोटो ले सकते हो। जब मैं अपने इस dslr पे इसको मैं लगाता हूँ और अपने व्यू फाइंडर से देखता हूँ तो मैं मून का सरफेस इतना क्लोजली यार इतने अच्छे से मैं देख पाता हूँ। और जब मुझे उनका फ़ोटो लेना होता है तो मैं लाइव व्यू को ऑन करता हूँ और उसको जूम इन करके फिर इसको ऐसे ऐसे मैनुअली फोकस करता हूँ। जब मेरा मून या जो भी मैं इंसान की फ़ोटो ले रहा हूँ वो एकदम क्लियर और शार्प हो गया, that means मेरा फोकस वहाँ पे एकदम सही है। फिर मैं जूम आउट करके फ़ोटो ले लेता हूँ, तो बहुत ही बेहतरीन इमेज आती है। और गाइस मैं चांद की मैंने वीडियो बनाई है, चांद के मैंने बड़े सही फ़ोटो लिए हैं, वो भी मैं इस वीडियो में डालूंगा, आप देखना। चांद का पूरा छोटे छोटे गड्ढे और जो क्रेटर्स होते हैं वो सरफेस की डिटेल इतने अच्छे से इसमें कैप्चर हुए हैं। और गाइस इसका एक और एडवांटेज ये है कि आप इसको किसी भी कैमरा सिस्टम में लगा सकते हो, जिसकी बात मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ इस adapter को चेंज करके। दूसरा एडवांटेज ये है कि सस्ता बहुत है यार ये। अब हम बात करते हैं कि अगर आप इसको nikon या किसी और कैमरे पे यूज़ कर रहे हो तो आप कैसे यूज़ करें। तो आपको जैसे आप नॉर्मल अपने लेंस को फिक्स करते हो वैसे ही आपको इसको भी फिक्स करना है, लेकिन फिक्स करने के बाद आप अपने कैमरे में जो फुली मैनुअल वाला मोड है उसको ऑन कीजिए। तो आप देख सकते हैं nikon का कैमरा, इसमें आपका एम ए एस ये जो मोड है तो आपको इसको एम मोड पे रखना है। और जब आप इसको एम मोड पे रख दें फिर आप अपने कैमरे से शटर स्पीड को सेट करें। तो क्योंकि ये पाँच सौ एम एम का लेंस है तो आप एक बटा पाँच सौ सेकंड की शटर स्पीड रखें। I S O आप आ, जो भी उस हिसाब से अवेलेबल लाइट है उस हिसाब से आप रख सकते हैं। और जो एपर्चर है वो आपको यहाँ के लेंस के रिंग से सेट करना पड़ेगा, एफ एट, एफ सिक्सटीन या एफ ट्वेंटी टू, ये आप सेट कर देंगे। फिर उसके बाद आप अपनी इमेज को क्लिक कीजिए, और हाँ, इसको हमेशा ट्राइपॉड पे यूज़ कीजिए, तभी आपको एक शार्प और अच्छी इमेज मिलेगी।
अगर आपको ये लेंस ईबे पे या सेकेंड हैंड मार्केट में चीपली मिल रहा है तो आप डेफिनेटली इसको कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि इससे भी इमेज बहुत और आपको बहुत कम पैसे में बहुत चीपली एक लंबा टेलीस्कोपिक लेंस मिल जाएगा, जिसको आप wildlife photography के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं, एस्ट्रो फोटोग्राफी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, पोर्ट्रेट्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इससे बैकग्राउंड ब्लर इतना ज़्यादा ऑसम होगा guys. Okay guys, I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। आपको कोई भी डाउट हो इस लेंस से लेके या कोई और भी लेके, तो मेरे चैनल की बाकी वीडियोस भी आप चेकआउट करो। इंस्टाग्राम पे जाओ, मेरे को फॉलो करो, कोई भी क्वेश्चन हो आप मेरे को वहाँ पे भेजो, मैं आपको हमेशा रिप्लाई करूँगा। मिलते हैं गाइस अगले वीडियो में।